तो आज हम एक्सरसाइस फोडिंग का एक्जामपल नंबर 27 करेंगे तो देखते हैं क्या है क्योशन है from the top of a building 60 meter high the angles of depression of the top and bottom of a tower are observed to be 30 degree and 60 degree find the height of tower ठीक है अब ध्यान से देखेंगे इस question में दिया है कि एक building है जिसका height 60 meter है तो पहले हम ground को represent करेंगे तो ground को हमेसा हम horizontal line से represent करते हैं ठीक है और एक building है जिसका height दिया हुए 60 meter जिसको हम बाद में लेखेंगे तो दिया है from the top of a building 60 meter high the angles of depression of the top and bottom of a tower are observed to be 30 degree and 60 degree अब ध्यान से देखेंगे यहाँ पे एक tower है ठीक है और tower को हम यहाँ पे ऐसे vertical line से ही represent कर रहे हैं जो कि इसके opposite side है clear है building के opposite side है अब question यह है कि यहाँ पे हम tower के height को building के height से छोटा क्यों दिखा रहे हैं तो ऐसा इसलिए तो कि question में already दिया है कि जब हम building के top से जहाँ से देखेंगे जब building के top से एक बाद tower के top पे देख रहे हैं और एक बाद tower के bottom पे देख रहे हैं तो दोनों ही case में angle of depression बन रहा है और angle of depression तभी बनता है जब मेरा object का point ठीक है ना जब मेरा object का point horizontal line से नीचे हो तो अगर जहां से समझेंगे अगर मेरा observer यहाँ पे है तो उसके लिए horizontal line यह होगा ठीक है यह horizontal line होगा अब उस कहां देख रहा है tower के top पे देख रहा है और tower के bottom पे देख रहा है और दोनों ही point जब horizontal line के नीचे होगा तभी जाके हमको angle of depression मिलेगा ठीक है ना अगर कोई भी point horizontal line से उपर होता है तो उस case में angle of elevation मिलता लेकिन question में कहीं भी angle of elevation का जिक्र नहीं क किया है केवल angle of depression का जिक्र किया है ठीक है ना चलो अब हम इसको solve करते हैं यह बाद question को फी से पढ़ेंगे हम लोग क्या है question from the top of a building 60 meter high building का 60 meter height है the angles of depression of the top यानि कि एक बाद top कर दे रहा है and bottom यानि कि bottom of a tower are observed to be 30 degree and 60 degree ठीक है तो अगर यह observer top पे देखेगा इतना तो clear हो गया क कि जो tower का height होगा वो building के height से छोटा होगा क्योंकि दोनों ही case में हमको angle of depression मिल रहा है ठीक है अब ध्यान से देखेंगे अब यह जब observer top पे देखेगा तो line of side क्या होगा line of side कुछ यह होगा ठीक है ना और tower के bottom पे देखेगा तो line of side कुछ यह होगा ठीक है यह कुछ ऐसे जा अब ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर हम पर नेमिंग कर लगते हैं तो building को हम A B से रप्रेंट कर रहे है ठीक है और इसको हम C D से रप्रेंट कर रहे है अब यहाँ पर दो angle of depression दिया है एक 30 degree है एक 60 degree है तो किस case में 30 degree होगा तो जाईसी बात है कि यहाँ पर angle कम बन रहा यह 30 होगा और यह angle 60 होगा वैसे भी question में पहले किसका दिया है angle of depression of top दिया है यह angle top के लिए है और यह angle of depression bottom के लिए है ठीक है न तो top के लिए angle of depression 30 degree है और bottom के लिए angle of depression कितना है 60 degree ठीक है 60 degree और इतना पता है कि angle of depression हो या फिर angle of elevation हो वो angle हमेशा horizontal line और line of side के बीच में बनता है clear है यहां तक चला अब हमको find क्या करना है find the height of the tower tower का height बताना है यानि कि cd का length बताना है कितना होगा यहाँ पर a b already दिया है 60 meter ठीक है अब हमको cd find करना है तो माल लेते हैं कि जो cd का height है वो h meter है तो lastly finally हमको क्या निकालना होगा h निकालना होगा ठीक है यहाँ पर दिखेंगे पहले statement लेट अबी बीड़ हाइट ऑफ बिल्डिंग बिल्डिंग और cd बीड़ हाइट ऑफ टावर ठीक है तो देन क्या क्या हमको मालूम है a b 60 meter है एंड यहाँ पर cd को क्या लेट किये है h meter जो हमको find करना है अब कैसे करेंगा वो जहां से देखेंगे तो इस figure में हमको अच्छा थीक है समझेंगा अब यहाँ पर तो इस figure में हमको कुछ right angle triangles दिख रहे हैं कौन कौन से यहाँ पर हम थ्वड़ा construction कर रहे हैं construction क्या अगर रहे हैं कि हम d point से ठीक है इसको हम यहाँ से जोइन कर देना है ऐसे कुछ ठीक है इसको मैं ऐसे जोइन कर दी क्लियर है तो यहाँ समझा किया है कि पर प्रप्रेंगल ड्रॉ किये हैं e पर d point से a b पर हम प्रप्रेंगल ड्रॉ किये हैं और इसको हम e लेट कर रहे हैं तो अब हमको यहाँ पर इस figure में दो right angle triangle दिख रहे ह हैं ठीक है इस figure में हमको दो right angle triangle दिख रहा है कौन से a E D दिख रहा है और दूसरा कौन सा दिख रहे है Тriangle a B C दो right angle triangle दिख रहे हैं और दोनों का use करके हम h find करने का कोसिस करेंगे ठीक है अब कैसे करेंगे बहुत जान से देंगे अच्छा उससे पहले ये भी समझेंगे कि यहाँ पे जो d e line है इस horizontal line के parallel होगा ठीक है यहाँ पे a d transversal है तो alternate internet angle से ये angle और ये angle equal होगा जस्त व्यासे ही ये वाला पूरा बड़ा वाल angle इसके equal होगा तो ये कि इतना हो जाएगा 60 degree क्योंकि bc और ये horizontal line ये भी parallel होगा और ac transversal है तो उसके इसमें ये angle और ये angle भी आपस में क्या होगे equal होगे तो ये 60 है तो ये भी क्या हो जाएगा 60 ठीक है तो दो right angle triangle दिख रहे हैं और दोनों में हमको acute angle भी मिल गया इसमें 30 degree है और इसमें 60 degree है तो पहले हम छोटा वाले triangle या फिर बड़ा वाले triangle लेते हैं उसमें कोई दीकत नहीं है ठीक ना हम पहले बड़ा वाले triangle लेते हैं तो triangle लेंगे a b c लेंगे तो लेखेंगे now लेखेंगे now in right triangle a b c अब समझेंगे जहां से यह theta होगा तो यह perpendicular अब perpendicular के साथ कौन सा side लेंगे hypotenuse लेंगे कि base लेंगे यहां पे हम base लेंगे base इसलिए ले रहा है क्योंकि अगर हम b c लेते हैं तो यहां से b c find हो जाएगा और b c e d के equal है ठीक है अगर हमको b c मिल जाता है तो e d भी मिल जाएगा और वहां से हमको इस छोटे वाले triangle का use करके h अचानी से निकाल सकते हैं ठीक है तो यहां पर हम tan के use करेंगे तो tan 60 degree perpendicular क्या है a b base नहीं पाता है इसको हम b c लिख रहे हैं ठीक है न तो tan 60 का वैलू वान आप सोरी tan 60 का रूट 3 होता है वैलू तो यह हो गया उपर नीचे root 3 से multiply कर देंगे ठीक है यह हो जाएगा 60 root 3 divided by root 3 into root 3 root 3 का square जो कि 3 हो जाएगा तो cancel होके क्या गया 20 root 3 ठीक है न यहां से हम बोल सकते हैं कि bc कितना आ रहा है 20 root 3 meter अब यह जो bc है ed के equal होगा यह जो bc है ed के equal होगा यहां से लिए सकते हैं कि since ed is equal to bc therefore ed का भी length कितना होगा 20 root 3 meter होगा ठीक है अब हमको ed मालूम चल गया तो अब यह वाला triangle a e d का use करके हम h निकालेंगे अब question यह है कि यहां पर गया होगा तो h कहीं दिखनी रहा है h touch यह है तो फिर हम h कैसे निकाल पाएंगे ठीक है आश जाको को अगर cd पूरा H है, तो Be का लेंथ भी क्या होगा? H होगा. समझेंगे बात कोई? अगर CD पूरा H है, तो CD के इकॉल Be होगा, तो ये H है, तो ये बही H होगा. ठीक है? अगर ये H है, तो AE, ठीकर ये, यहां से लेकर, ठीक है? यह AE कल लेंड क्या होगा, तो पूरा 60 है, पूरा 60 है, और 60 मैसी यह इतना part H है, तो इतना part क्या हो जाएगा, 60-H हो जाएगा, ठीक है समझेंगे यहाँ पर यह पूरा जो है AB 60 मेटर है और यह पार्ट H मेटर है तो यह क्या हो जाएगा 60 माइनस H यानि कि 60 में से H घड़ा देंगे तो यह निकल जाएगा अब हम छोटे वड़ा ट्राइंगल के यूज करकी H अचानी से निकाल सकते है तो इतना वीडियो को पॉस करके फिरें नोट करें हम उपर क्लिक करेंगे अब हम छोटा वड़ा ट्राइंगल लेंगे ट्राइंगल AED तो लेखेंगे इन राइट ट्राइंगल AED ठीक है अब इसमें देखेंगे इसमें थीटा क्या है 30 डिगरी है यह परपेंडिकुलर जो कि हमको निकालना ह h में निकालना है और यह ed base होगा और ed हमको मालू है 20 root 3 यानि कि यहाँ भी tan e का use करना होगा तो यहाँ पर लिखेंगे tan 30 degree is equal to perpendicular ae है और base यहाँ पर ed है ठीक है तो solve करेंगे tan 30 का value 1 upon root 3 ae क्या है 60 minus h और ed 20 root 3 ठीक है तो cross multiply करेंगे 20 root 3 is equal to root 3 into 60 minus h ठीक है cross multiply कि 20 root 3 हो गया अब दिखेंगे नियांसे अगर इस root 3 को भीजेंगे तो division में आएगा तो root 3 स root 3 cancel क्योंब क्या बच गया 20 is equal to 60 minus h ठीक है अब हमको h निकालना है तो minus h को इधर भेजते हैं तो minus h इधर आएगा तो plus h और यह 20 इधर जाएगा तो minus 20 क्या आगया h is equal to 40 meter ठीक है यहाँ पर cd यानि की tower का जो height हो जाएगा वो 40 meter हो जाएगा क्योंग टावर के height को ही h माने थे यहाँ पर h 40 आया है तो लिख सकते हैं therefore height of the height of the tower is equal to 40 meter ठीक है ना 40 meter यह होगा final answer ठीक है तो इस तरह से question को solve करना था कुछ अलग तरह के question था इसमें केवल angle of depression ही दिया हुआ था ठीक है और figure जो है question को पढ़के मतलब थोड़ा सधानी से बनाएंगे क्योंकि इसमें गल्ती होने का भी chances हो सकते हैं ठीक है चलिए फिर यह question से बसी किसी दो है बारह में भी पूश चुका है तो उस तरह से important question है इस वीडियो में ही question रहेगा अब मिलते हैं नेक्स वीडियो में ही question के साथ thank you